हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों, आज हम बड़ी हेल्दी रेसिपी लेके आए हैं। हम बनाएंगे ब्रेड पकौड़े, वो भी बिल्कुल एक चम्मच तेल में बनेंगे ब्रेड पकौड़े, मसालेदार, बहुत ज़्यादा टेस्टी। और ये ब्राउन ब्रेड से बना रही हूँ मैं। अगर आप नाश्ते के लिए कुछ हेल्दी ऑप्शन देख रहे हैं जो कि खाने में चटपटी हो, टेस्टी हो, शाम को भी खा सकते हैं, कभी भी खा सकते हैं, तो ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। एकदम डाइट से भी बढ़िया रेसिपी है। तो दोस्तों, इसके लिए मैं पहले आलू ले रही हूँ, उबले आलू लेंगे, उन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। और हम ब्रेड पकौड़े की स्टफिंग में खाली आलू नहीं ऐड करें, कुछ सब्जियां भी ऐड करें, जैसे कि शिमला मिर्च है, मटर है, गाजर है, प्याज है। आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये थोड़ी सी सब्जियां ले ली, आप खाली प्याज से भी बना सकते हैं, आलू प्याज के साथ भी। और ब्रेड पकौड़े बनाने के लिए ब्रेड कैसे भूल सकते हैं, आप ब्राउन ब्रेड ना लेना चाहें तो वाइट ब्रेड से बना सकते हैं, लेकिन डाइट हेल्दी रेसिपी बना रही हूँ तो मैंने ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल किया है। तो ब्राउन ब्रेड भी ले लेते हैं। साथ ही हमें बेसन भी चाहिए होगा, थोड़ा सा बेसन चाहिए, एक बड़ा चम्मच बेसन लीजिए, उसे घोल कर हम इस्तेमाल करेंगे। तो बेसन आप ले लीजिए एक से दो बड़े चम्मच। अब सबसे पहले बेसन का घोल बनाते हैं। घोल में मैंने कुछ हरी मिर्च ऐड की, एक हरी मिर्च को बारीक काट के ऐड किया। आप स्किप भी कर सकते हैं, खाली हरा धनिया ऐड कर सकते हैं, उससे बना सकते हैं। इसके अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कीजिए, मैंने आधा टीस्पून सॉल्ट ऐड किया है। और थोड़ा सा बेसन में मैंने हल्दी भी ऐड कर दी ताकि रंग जो है अच्छा आए, और इसे मिक्स करते हैं। और पानी मिलाते हुए आप एक घोल बना लीजिए, जैसे हमें पकौड़े के लिए घोल चाहिए होता है। तो मैंने इसमें सिर्फ नमक और हरा धनिया, हरी मिर्च ऐड की है, हरी थोड़ी सी हल्दी ऐड की है। हम जो आलू का मसाला बनाएंगे उसमें खूब मसाले ऐड करेंगे, जैसे हम अच्छा सा घोल बना रहे हैं। देखिए, हमने जो बैटर बनाया है बेसन का, उसकी कंसिस्टेंसी आपने इस तरह से रखनी है कि ये इस तरह से इतना ही गाढ़ा होना चाहिए। और पकौड़े को और Masaledaar Tasty बनाने के लिए इसमें हम थोड़ा सा हरे धनिया की चटनी और ये इमली की खट्टी मीठी चटनी ऐड करेंगे। इससे पकौड़े का टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा और जब हम पकौड़ा खाएंगे तब भी हमें चटनी चाहिए होगी। सारी तैयारी हो गई है तो चलिए स्टफिंग बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें एक चम्मच, छोटा चम्मच मैंने ऑयल डाला है। ऑयल को हल्का सा गर्म कीजिए। इसमें ऐड कीजिए आधा टीस्पून जीरा और साथ ही थोड़ी सी हम हींग भी ऐड करेंगे। इसमें दो पिंच हींग ऐड कर दी। हींग से टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा, स्टफिंग बहुत खुशबूदार होगी। तो इसे ज़रा सा पकाइए दो से तीन मिनट। और इसमें अब मैं सब्जियां ऐड कर रही हूँ। हम चाहते हैं हमारी सब्जियां थोड़ी सी कुक हो जाएं। देखिए, मैंने बहुत बारीक काटी हुई हैं, गाजर को बारीक काटा हुआ है ताकि गाजर भी कुक हो जाए। आप ग्रेट करके यानी कद्दूकस करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शिमला मिर्च से हमेशा स्वाद अच्छा आता है जब भी कोई हम रेसिपी इस तरह से बनाते हैं। और मटर भी सॉफ्ट है, ताज़े मटर हैं, तो ये फटाफट से मैं सौते करूँगी तो एक से दो मिनट में ये भी पक जाएंगे। हमारी सब्जियां जल्दी पक जाएं तो इसमें मैं सीजनिंग अभी कर रही हूँ। मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कीजिए और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। ये देखिए, आधा टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। हींग है, साथ में धनिया पाउडर है। इससे स्टफिंग हमारी बहुत ही टेस्टी रहेगी और थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है। आप इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा चाट मसाला ऐड किया है। आप इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। एक्चुअली मैंने बैटर में डाल दी खूब सारी हरी मिर्च है तो मैंने इसमें भी मिर्च नहीं ऐड की आप थोड़ी लाल मिर्च ऐड ज़रूर कर सकते हैं। अब मसालों को भून लीजिए ताकि हल्दी का और मसालों का कच्चापन चला जाए और हमारी सब्ज़ियाँ पक जाएँ। तो टोटल पाँच मिनट हमने भूनना है। हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएँ तो मैं इसमें उबले आलू जो मैंने मैश करके रखे हैं, रफली मैश किए हैं, इन्हें मिक्स कर रही हूँ। तो बस हम आलूओं को अच्छे से मसाले मिक्स करेंगे एक दो मिनट और हमारी स्टफिंग जो है बिल्कुल बन के रेडी हो जाएगी। आलू तो हमारे ऑलरेडी कुकड है। स्टफिंग जो है बहुत अच्छे से बन के रेडी हो गई है। बस इसमें हरा धनिया ऐड कीजिए और बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए और इसे ठंडा कीजिए अच्छे से। और जब ये ठंडी हो जाएगी तब हम इसे ब्रेड पकौड़े बनाएँगे। तो देखिए सारी तैयारी हो चुकी है, हमारी स्टफिंग ठंडी हो गई, चटनियाँ रेडी हैं, ब्रेड भी हमारे पास है। तो एक तवे पर हम थोड़ा सा तेल रखेंगे गर्म होने के लिए। सैंडविच सेट कर रहे हैं, ब्रेड पकौड़ा सेट कर रहे हैं, तो आप एक पैन में थोड़ा सा तेल डालकर उसे कम आंच पर रख दीजिए। देखिए सबसे पहले ब्रेड के स्लाइस पर मैंने खट्टी मीठी जो इमली की चटनी रहती है वो लगाई है। आप टमाटो केचप भी लगा सकते हैं, थोड़ा सा और चटपटा बनाना चाहें तो। देखिए मैंने खूब सारी इसमें चटनी लगा दी है, दो से तीन चम्मच। आपको और चटपटा टेस्ट चाहिए तो ज़्यादा चटनी लगाइए, ये तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लगा सकते हैं। और इसमें खूब सारे आलू, तीन से चार चम्मच हम आलू की स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग को भी आप इवनली अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए और इसे हम दूसरे ब्रेड स्लाइस से कवर करेंगे, लेकिन उससे पहले हम उस पर हरी चटनी लगाएँगे। हमने इमली की खूब अच्छे से खट्टी मीठी चटनी बना रखी है, मीठी नहीं खट्टी चटपटी चटनी बना रखी है। ये मैं तीन से चार चम्मच अच्छे से लगा रही हूँ ताकि ब्रेड पकौड़े बहुत ही चटपटे लगें खाने में। इसे भी हम अब ब्रेड पर रख देंगे। तो चलिए ब्रेड स्लाइस से मैंने इसे ढक दिया है। हमारा जो सैंडविच नुमा पकौड़ा बन रहा है ना, आप इसे बेसन सैंडविच भी कह सकते हैं। तो ये हमारा रेसिपी रेडी हो रही है, बहुत ही जल्दी बन रही है। तवा भी कम आंच पर गर्म हो रहा है। अब इस पर बेसन लगाएंगे। आप एक से दो चम्मच बेसन इस तरह से ब्रेड के ऊपर फैला दीजिए। तो देखिए हम बेसन को अच्छे से इवनली स्प्रेड कर रहे हैं। और अब मैं तवा हमारा गर्म है तो अब मैं इसे तवे पर सेकूंगी। जिस तरफ बेसन है उस तरफ मैं तवे पर रखूंगी। आप नॉन स्टिक पैन ले सकते हैं, उसमें हल्का तेल डालिए। और ये देखिए हमारा बेसन वाला पकौड़ा, मैंने जिस तरफ बेसन था उस तरफ मैंने तेल में रख दिया। और मुझे लग रहा है तेल मुझसे थोड़ा ज़्यादा डल गया है, तो मैं तेल को भी थोड़ा कम कर रही हूँ, क्योंकि जैसे कि मैंने आपसे कहा ना मैं कम तेल की रेसिपी बना रही हूँ। पैन को टेढ़ा करके मैंने तेल को तो निकाल लिया है। और देखिए कम तेल में ये रेसिपी बनेगी, बहुत अच्छी बनेगी।
ये ब्रेड का बेसन वाला सैंडविच कह सकते हैं आप इसे, कम तेल का ब्रेड पकौड़े तो हैं ही हैं। तो इसे एक तरफ़ से सेक लीजिए, देखिए बिल्कुल तेल नहीं है तले पर, और अब पलट देते हैं। अभी ये कच्चा है तो ये चिपका रहेगा, जैसे ही सिक जाएगा तो बेसन जो है तले से छूट जाएगा। तो दोनों तरफ़ से इसे अच्छे से आप प्रेस करते हुए करारा कीजिए, पकाइए कम आँच पर। अगर आपको परहेज़ नहीं है ऑयल का तो थोड़ा बटर लगाकर भी आप इसे सौते कर सकते हैं, टेस्ट बढ़ जाएगा। तो खूब अच्छे से दोनों तरफ़ से इसे करारा करेंगे। देखिए एक चम्मच से भी कम तेल में मैंने बेसन का बढ़िया सा ब्रेड पकौड़ा बना लिया है और बहुत ही टेस्टी होगा ये, क्योंकि इसकी स्टफिंग बहुत चटपटी है। हमने बेसन में भी खूब अच्छे से हरी मिर्च डाली हुई, करारा भी बनेगा। तो बस इसे पलट कर दोनों तरफ़ से आप इवनली पकाइए और इसे सर्व कीजिए। जो हमने इमली की चटनियाँ इसमें स्टफ़ की हैं उसके साथ सर्व कीजिए, चटनी में डुबो डुबो के खाइए। तो लीजिए हमारी रेसिपी कम ऑयल की बनकर रेडी होगी ब्राउन ब्रेड और बेसन की। आप इस तरह से बेसनी सैंडविच बनाकर खा सकते हैं। तो मैंने तो ब्रेड पकौड़ा बनाना तो थोड़ा काट कर इसे बढ़िया तरीके से सर्व करते हैं। तो लीजिए दोस्तों, बनकर रेडी हो गया है। एक चम्मच तेल में बना हमारा बहुत ही टेस्टी ब्रेड पकौड़ा, जो कि खाने में टेस्टी और हेल्दी दोनों ही है। इसमें हमने न सिर्फ आलू डाले हैं बल्कि खूब सारी सब्जियाँ भी डाली हैं। आप इसमें एक लेयर पनीर की लगा सकते हैं, देख सकते हैं कितना चटपटा लग रहा है ना। चटनी स्टफ़ करने से और भी टेस्टी लग रहा है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। आप इसे ज़रूर बनाएंगे। आप नाश्ते में बना सकते हैं, शाम में भूख लग रही है कुछ हल्का खाने का बने तो बना के खा सकते हैं। अगली बार फिर मिलूंगी दोस्तों आपसे नई रेसिपी लेकर। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी ये रेसिपी बना सकें। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।